दोस्तो आप देख रहे हैं देशी उपचार और दोस्तो आज हम आपके लिए ऐसा उपचार लाएं कि जिससे कोई भी महील आया पुरुश अपने चेहरे पर गोरा बना सकता है जी हाँ दोस्तो अगर आपका रंग सावला है और आप अपने रंग को साफ करना चाहते हैं और उसके लिए हमारी वीडियो को अंतर देखते रहें इसमें हम आपको कुछ उपचार भी बताएंगे और साथ ही साथ एक टिप भी देंगे कि जिससे आपके चैहले पर रंगत आ जाएगी और दोस्तो इन उपचारों को बताने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि आपने तुचा ओईली है आपके तुचा का रंग सावला है चेहरे पर कील मुहसे हैं और चेहरे पर दाग धब्बे हैं और आप उनको साफ करना चाहते हैं उसके लिए आज हम आपको उपचार बताते हैं चलिए दोस्तो आप जानते हैं उपचारों के बारे में दोस्तों यह जो चेहरे को डेली इनमें कोई वी उपचा अपनागर इस्तिमाल करते हैं तो आप चेहरे में पेरंगत ला सकते हैं चेहरे पर आने दें, और साथ में रूई कर टुकडा भी रखें और चेहरे को घिसते रहें, भाप लेने से मरी हुई कोशी काएंड डीली हो जाती हैं, और रूई के अंदर चिपकरने लगती हैं, और इससे आपका चेहरा काफी ज्यादा निखरने लगता है, और दूसरा है अगर मुलतानी मिट्टी और बेशन का मिश्णन से तुचा पर घिसे तो यह प्राकतिक तरीके से तुचा को साफ करता है और गोरपन लाता है, दोस्तो अगर तुचा पर तेल बहुत जमा होता है यानि आपके तुचा ओली है और मिर्त कोशिकाये में उस पर जमा होती है क्योंकि ये तेल को हमारे चेहरे पेसे बिल्कुल साफ कर देता है दोस्तो खाने का सोडा का अपयोग करें इसमें यानि खाने के सोडे में पानी मिला करके पेस्ट बनाएं और दो तीन बूंदे हाइडरोजन परेकसाइड या सिर का मिला लें और इससे तुचा पर अच्छी से गिसे इससे तुचा साफ होती है दोस्तो मुल्तानी मिट्टी मुल्तानी मिट्टी और निवू के मिश्ण से भी चेहरे के तुचा को आप साफ कर सकते हैं इससे भी कफे जाता रंग इता आती है अगर खाली मुलतानी में टीवी लगाते हैं आप चाहरे पर इससे तुछा काफी شाथ सोफ्ट हो जाती है और चाहरे का रंग भी साफ होता है दोस्तों चीनी को थोड़ा सा पानी में बालें और गाड़ा बना दें अब इसमें नीबु कारस मिला दें और चेहरे पर लगा के सुखने दें और बाद में गिसके निकालें ताकि छोटे बाल भी निकल जाएं और मिर्त को शिकाएं भी इससे आपका चेहरा साफ हो जाएगा और चेहरे पर जो भी छोटे मटे बाल है वो सब साफ हो जाएंगे दोस्तों चेहरे पर रंग लगाने के लिए और चेहरे को गोरा करने के लिए हल्दी एक स्रेष्ट सामगरी है हल्दी के साथ नीबू का रस मिलाकर चहरे पर लगाएं तेली तुचा वाले यह पर्योग करें और तुखी तुचा वाले इसमें थोड़ा सा नाडल तेल डालके चहरे पर गिसें तो चहरा गोरा होने लगेगा एक आसान गोरा चहरा पाने का यह उपाय है कि आप कच्छे आलू को काटें और तुचा पर गिसते रहें तस से पंद्रा मिनिट तक ऐसा करते रहें और उसके बाद अपने चहरे को साफ कर लें दोस्तो यह थे उपाय कि जिनसे आप अपने चहरे को साफ कर सकते हैं और चहरे को पर रंगत ला सकते हैं इसके अलावा दोस्तो हम आपको कुछ टिप भी देंगे कि जिससे आप अपने चहरे के रंगत और ज़्यदा बढ़ा सकते हैं और दोसर टिप यह है कि आपको डेली अपने चेहरे को निवू के रसे साफ करना है एक निवू लें और उसमें से आधा निवू ही आपको इस्तिमाल करना है जो भी चहरे की मिर्थ को शिकाए हैं वो सब की सब आपके चहरे पेसे हट जाएंगी और आप देखेंगे कि कुछी दिनों में आपके चहरे पर रंगत आने लगी है तो दोस्तो आप इन उप्चारों को करें इससे आपको बहुत फायदा होगा दोस्तो प्लीज हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें जिससे वो भी अपने चहरे पर रंगत ला सकें और अपने चहरे के दाग धबों को खतम कर सकें दोस्तो प्लीज हमारी इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और प्लीज कमेंट करें और दोस्तो प्लीज हमारे चाहिए को सब्सक्राइब करें जिससे हमारे अपकमिंग वीडियो आने वाले वीडियो आप तक पहुष सके और दोस्तो हमारे चाहिए को सब्सक्राइब करना अब्रकुल फ्रीय मुफ्टे थैंक यू वरी मस्दोस्तो